exercise 3.3 question to find the square root of each of the following decimal numbers so यह decimal number से इसका square root हमें find करना है यह a में दिया है 1398.76 तो इसका solution हम कैसे निकालेंगे तो इसका solution ऐसे होगा पहले हम क्या करेंगे यह 1398.76 इसमें 2 part है इसको हम कहते है integral part इसको कहते है decimal part तो integral part को पहले हम pair करेंगे मानलो यह एक pair हो गया यह एक pair हो गया तो हम right hand साथ से pair करेंगे इस साथ से pair करेंगे तो यह एक pair बनेगा और यह pair बनेगा next हम क्या करेंगे decimal part को pair बनाएंगे तो इसको हम क्या करेंगे यह decimal part है decimal point की बाद से pair बनाएंगे तो यहां से start करेंगे यह हो गया एक प्यार तो अभी हम इसको long division method से divide करेंगे पहला जो प्यार है यह 13 13 को पहले हम divide करेंगे डिवाइसर में जो भी number रखेंगे यह कुई टेन में भी वो ही number रखेंगे 13 13 को divide हम कैसे करेंगे मालो 4 into 4 4 की साथ जब 4 multiply करेंगे तो बेलवाएगा 16 16 is greater than 13 सो हमें क्या करना बढ़ेगा 3 into 3 करना बढ़ेगा तब यह क्या होगा 9 होगा तो इधर हम 3 रखेंगे डिवाइसर की जागा पर और इधर एक विटन की जागा पर भी 3 होगा तो 3 3 जा कितना होगा 9 होगा तो पहले हम 13 से 9 को subtract करेंगे 13 से 9 जो subtract होगा तो वेलवाएगा 4 next यह जो pair है 98 यह एक साथ नीचे आ जाएगा इसको हम नीचे bring down कर सकते हैं लेकिन एक साथ लिखना पड़ेगा 98 होगा तो 498 होगा टोटेल वेलो अभी हम क्या करेंगे इन दोनों को add करेंगे 3 ब्लास 3 वेलो कितना होगा 6 यह जो 6 है 6 की बात में हम एक नंबर देंगे और उसी नंबर से हम क्या करेंगे इधर भी एक नंबर देंगे उसी नंबर से इसको multiply करना पड़ेगा मतलब 6 अगर हम इध इधर अगर हम 7 देंगे इधर भी 7 देंगे तो 7 और यह वेलो 67 दूनों को multiply करेंगे तो उसका वेलो आएगा 469 अगर 7 से जाधा 8 देंगे तो इस नंबर से ग्रेटर नंबर आजाएगा इसलिए हम क्या करेंगे 7 इंटो 7 करेंगे तो 7 7 की साथ जब multiply होगा मतलब 67 इंटो 7 इसकी साथ जब multiply होगा 7 7 जब 49 का 49 होगा 9 होगा carry 4 होगा 6 7 जब 42 42 प्लास 4 इग्वेल तो 46 यह आएगा वेलो 498 से जब हम 469 को subtract करेंगे तो वेलो रहेगा 29 नेक्स हम क्या करेंगे यह जो 67 है 67 की साथ यह जो अपर में हमने 7 दिया कोई दिन की जगापर उसको add करेंगे तो add करने से कितना वेलो आएगा 4 and 6 प्लास 1 इक्वेल तो 7 तो वेलो आएगा 7 4 तो इधर होगा 7 4 तो 7 4 नेक्स ह नहीं होगा तो हम क्या करेंगे यह decimal point की बात में जो pair है उसको निचे लाएंगे तो 76 76 जब भी निचे आएगा मतलब decimal number की पीछे का जब भी pair निचे आएगा तो decimal point को हमें उपर लिखना पड़ेगा तो अभी value आया 2976 2976 को अभी हमें 7 4 और इधर एक number रहेगा उसी number से 744 को multiply करेंगे तो value आएगा 2976 अभी यह दुनों को जब हम सब स्टेक करेंगे तो remainder होगा 0 therefore हमें क्या मिला root over 1398.76 equal तो हम क्या लिख सकते है यह तो value है 37.4 यह होगा उसका answer question 2b 151.29 इसको भी हम pair बनाएंगे तो pair पहला pair कौनसा होगा decimal point की जो यह जो पहला part है इसको integral part बोलते है integral part में हम right hand side से left hand side तक pair करेंगे तो यह होगा पहला pair और यह one next होगा decimal point की बार हम right hand side की तरफ pair बनाएंगे तो यह होगा एक pair तो अभी हम क्या करेंगे 1 की लिए divide करेंगे 1 की लिए divide करने से device room में 1 देंगे एन कोई टेंड में 1 इन तुनों को multiply करेंगे तो value कितना होगा वान होगा वान को सबस्टेक करेंगे तो value आएगा 51 यह जो पीछे का pair है नीचे आजाएगा अपर रेंगे तो 7 रहेगा तो अभी यह जो 22 है 22 की साथ उपर में जो 2 दिया था उसको हम क्या करेंगे add करेंगे add करने के बाद 24 आएगा total में लोग इधर हम लिखेंगे 24 24 की बाद इधर हम क्या करेंगे एक number फिर से देगर क्विटन में भी वही number देगे देगर multiply करना पड़ेगा तो 7 को इससे divide नहीं हो पाएगा तो हम यह पीछे में जो 29 है 29 को इधर लाएंगे 29 को जब भी लाएंगे तो यह decimal point क्या हो जाएगा उपर में हो जाएगा तो उपर हमको लिखना पड़ेगा अभी भिलू हुआ 729 729 को हम अभी क्या करना पड़ेगा एक number से multiply करना पड़ेगा अगर हम इधर 3 लिखेंगे और इधर भी 3 लिखेंगे तो 3 3 जा कितना बनेगा 9 and 3 4 जा 12 का 2 होगा and 3 2 तो जा 6 6 plus 1 equal to 7 यह हो गया 729 729 से 729 जब सबस्ट्रीक होगा तो remainder के आएगा 0 1 therefore root over 151.29 equal to 12.3 यह होगा उसका answer question 2c 2c में value दिया है 201.64 तो इसमें यह होगा decimal part यह होगा integral part इस को pair करेंगे तो यह जो right hand side से right hand side से pair खढ़ें लेफट एंस कुछ टक यह बनेंगी एक pair और यह single number next decimal part की bar को pair करेंगे इसको तो right hand side, left hand side से right hand side तक pair करेंगे तो अभी 2 के लिए divide करेंगे तो 1 & 1 जा कितना होगा वन होगा तो इसको subtract करेंगे तो 101 होगा Next है हम क्या करेंगे इन दूनों को एड करेंगे तो भेलो होगा 2 तो 2 से 101 को डिवाइड करना है तो क्या करना पड़ेगा इसमें 4 एंगे तो इसमें भी फोड़ेंगे तो 4 4 16 का 6 होगा करी 1 होगा next 4 28 8 प्लस वाद इक्वेल टू भेलो होगा 9 तो 101-96 इक्वेल टू कितना आएगा 5 तो 5 को अभी क्या करना पड़ेगा 24 यह जो 24 की साथ हमें 4 को एड करना पड़ेगा वेलो आएगा 28 तो 28 यह हो गया तो 28 से इसको डिवाइन नहीं होगा पाएगा तो decimal का जो पीछे का पार्ट है उसको लाना पड़ेगा 64 तो इसको जब लाएंगे तो यह decimal को इन उपर लिखना पड़ेगा यह बन गया है वेलो तो इसका remainder 0 हो गया therefore हमने देखा कि root of our 201.64 इक्वेल टो बेलो आएगा 14.2 यह होगा उसका answer question 2f so 146.41 यह बन गया पहला प्यार यह single होगा यह होगया एक प्यार तो 1 के लिए divide करेंगे 1 into 1 equal to 1 होगा तो जब subtract होगा तो इधर क्या रहेगा 4 and 6 again क्या करेंगे 1 plus 1 equal to 2 होगा तो 46 के लिए divide करेंगे तो इधर 2 तेंगे तो कितना होगा 2 to the 4 and 2 to the 4 तो जब इसको subtract करेंगे तो value आएगा 2 अभी decimal part का जो पीछे का value है उसको इधर लाएगे 41 तो decimal point को उपर लिखना पड़ेगा 241 to 41 को हमें divide करना है यह 22 है 22 की साथ यह 2 की 2 को हम add करेंगे तो 24 होनेगा तो इधर लिखेंगे 24 इधर एक number देना पड़ेगा और इधर भी same number देना पड़ेगा इन्टोनों को जब multiply करके यह भेलो निकालना है तो क्या करेंगे 1 अगर इधर देंगे इधर अगर 1 देंगे तो कितना आएगा 241 आएगा तो सबस्टेक करेंगे तो remainder कितना होगा 0 जब भी इसका remainder 0 आएगा तो हमें यह पता चलेगा कि 12.1 is a perfect square of this number तो हम क्या करेंगे root over therefore root over 146.41 equal to 12.1 यह हो गया उसका 6.76 इसका solution हम बहुत easy से करेंगे 6.76 तो यह बन गया एक pair और यह हो गया एक pair decimal point को बात में जो भी number मिलेगा उसको हम pair करेंगे तो right hand side to left hand side तक decimal part की पहले जो part होगा उसको हम कहते है integral part, integral part को हम right hand side से left hand side तक pair करेंगे तो अभी हमें क्या 6 के लिए divide करना पड़ेगा तो इधर जो भी number देंगे उधर भी same number देंगे मतलब device or and quittent both are equal होगा तो हम इधर अगर 2 देंगे तो इधर भी 2 देंगे तो इधर ना पड़ेगा 2, 2 जा कितना होगा 4 तो 6 से 4 जब subtract होगा तो value रहेगा 2 next in 2 को add करेंगे तो add करना पड़ेगा 4 होगा value decimal point के बाद का जो pair है उसको नीचे लाएंगे इस point को उपर लाएंगे next यह pair जब भी नीचे आएगा decimal point उपर लिखना बड़ेगा तो 276 को अभी हमें divide करना है तो अगर हम इधर 6 time देंगे इधर भी 6 time देंगे तो 6 6 जा कितना होगा 36 36 का 6 carry होगा 3 तो 6 424 24 plus 3 equal to 27 यह हो गया value तो यह से सबस्टेक्स होगा तो 0 हैगा तो हम क्या लिख सकते है रूट अभार 6.76 equal to 2.6 यह हो गया असका अचार question 2H 1.0201 पहले हम क्या करेंगे pair करेंगे 1.0201 यह बन गया एक pair यह दूसरा pair यह बन गया एक single number तो 1 के लिए पहले हमें divide करना परेगा 1 1 जा 1 होगा next के आएगा यह जो पीछे का part को हमें लाना परेगा 0 2 decimal point को अपर लिखेंगे अभी 1 into 1 plus 1 equal to कितना आएगा 2 तो यह जो होगे एक part यह दूसरा pair तो 0 2 को हम divide नहीं कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं मतलब इसको हम 0 time देंगे तो इधर भी 0 times देना परेगा तो इधर विलो आएगा 00 जब इसको subtract करेंगे तो विलो क्या आएगा इधर एक हमें number देना परेगा है वही number इधर भी देना परेगा तो 1 इधर देंगे next इधर भी 1 देंगे तो 1 into 1 equal to 1 1 into 0 equal to 0 1 into 2 equal to 2 तो इससे जब यह सब स्टेक होगा इसका क्या आएगा remainder 0 हो जाएगा therefore root over 1.0201 equal to 1.01 यह आएगा उसका square root 2.89 तो पहले हम इसको pair करेंगे यह बनेगा एक single number और यह बनेगा एक pair 2 1 1 जा कितना होगा 1 होगा तो इसमें आएगा 2 sorry 1 आएगा इसमें इसमें 1 आएगा तो इन दोनों को add करेंगे तो वेलो होगा 2 तो इस part को नीचे लाएंगे 8 9 अभी decimal point को उपर लिखना परेगा जब भी यह part नीचे आएगा decimal point उपर लिखना परेगा तो इसमें कौन सा नमबर डेने से 189 निकल के आएगा अगर हम अगर इधर 7 देंगे इधर भी 7 देंगे तो 27 इंटो 7 जब करेंगे 7 7 जब करेंगे 7 7 जब 49 का 9 carry 4 and 4 2 इंटो 7 इक्वेल तो 14 14 प्लस 4 इक्वेल तो 18 तो यह बन गे असका वेलो तो अगर हम 7 टाइम देंगे त तो इसका वेलो बनेगा 189 जब भी हम 189 से 189 को सब स्टेक करेंगे तो वेलो रिमेंडर होगा 0 therefore 2.89 root over 2.89 equal to 1.7 होगा इसका स्क्वार रूट question 2z, 2z में दिया है 17.64 तो इसको अगर हम pair करेंगे तो decimal part की बाद में एक pair मिलेगा और decimal point की पहले हमें एक pair मिलेगा तो 17 के लिए हम divide करेंगे तो 4 into 4 जब करेंगे तो 16 आएगा तो हम कर सकते है यह बनेगा device और यह बनेगा quittan तो 4 into 4 equal to कितना बनेगा 16 तो 1 आएगा इंडोनों को जब sub stack करेंगे तो 1 होगा तो next इंडोनों को add करेंगे तो 8 होगा 4 plus 4 equal to 8 next इधर हमें लाना पर एगा 64 को तो यह decimal point उपर जाएगा यह जो 8 है 8 की सारा अगर हम 2 देंगे और उपर में भी अगर 2 देंगे तो value कितना आएगा तो 164 आज आएगा तो हम इधर क्या दे जाकते है 2 दे जाकते है तो इधर भी हम 2 देंगे तो इसका value आएगा 164 जब भी sub stack करेंगे तो इसका remainder आएगा 0 therefore root over 17.64 equal to 4.2 हम दिख सकते है यह बनेगा इसका square root